हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है सभी का फिर से हमारे चैनल the ankit voice में। अगर आप चाहते हैं कि महादेव की कृपया आप पर बनी रहे तो कमेंट में हर हर महादेव लिख दे दोस्तों। किसी भी मंगलवार की रात चुपचाप रख देना, यहाँ पर एक लौंग जीवन के हर कष्टों से मिल जाएगी आपको तुरंत मुक्ति। हनुमान जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में होगी धन की वर्षा, बन जाओगे आप करोड़पति। हिंदू रीति रिवाजों में, पूजा पाठ में, धार्मिक कार्यक्रमों में लौंग का बहुत ही ज्यादा खास और विशेष महत्व होता है। ज्योतिष शास्त्र में लौंग क्या ऐसे उपाय बताए गए हैं जिनको अगर आप किसी भी मंगलवार के दिन कर लें तो न केवल आपकी किस्मत आपका साथ देना शुरू कर देती है, बल्कि आपका कोई भी सपना हो वो अवश्य ही पूरा होता है। आज की इस वीडियो में हम आपको लौंग के उन उपायों के बारे में बताने जा रहे हैं जिन उपायों को अगर आप सही मुहूर्त पर सही क्रिया अनुसार कर लेते हैं तो मान के चलिए आपका भाग्य आपका इस प्रकार के साथ देगा कि आप जिस कार्य को भी अपने जीवन काल में शुरू करेंगे उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त होगी। आपका कोई भी सपना होगा वो तो पूरा होगा ही होगा। दोस्तों यकीन मानिए आपके जीवन में आपको एक चमत्कारी और सकारात्मक बदलाव देखने को मिलेगा। दोस्तों अगर आप किसी ज्योतिष के पास, पंडित के पास, एस्ट्रोलॉजर के पास जाते हैं और अपनी समस्या उनको बताते हैं तो वो जो भी आपको उपाय बताएंगे, तरीका बताएंगे, पहले तो आपका उसमें बहुत ज्यादा खर्चा होगा, दूसरी तरफ आपका समय बहुत नष्ट होगा। लेकिन अगर आज आप इस वीडियो को लास्ट तक, अंत तक बिना भगाए देख लेते हैं और लौंग के उन उपायों को ठीक तरीके से समझ करके कर लेते हैं जो सिर्फ आपको मंगलवार के दिन दो चार पाँच छह मिनट निकाल करके करना है, तो मान के चलिए दोस्तों जीवन की समस्त प्रकार की समस्याओं से आपको हाथों हाथ मुक्ति मिल जाएगी। शायद ये बात आपको ना पता हो दोस्तों, माता लक्ष्मी जी, भगवान विष्णु जी और भगवान बजरंगबली जी की पूजा पाठ में अगर लौंग का प्रयोग ना किया जाए तो इनकी पूजा संपन्न नहीं मानी जाती है। दूसरी तरफ अगर कोई व्यक्ति यह चाहता है कि उसकी पूजा हनुमान जी के सामने सिद्ध हो जाए, वो जो भी उपाय हनुमान जी के सामने करे उस उपाय का उसको तुरंत लाभ मिल जाए, तो उसको हनुमान जी के सामने लौंग के उपाय अवश्य ही करना चाहिए। उसको अपनी पूजा में हनुमान जी के सामने लौंग का प्रयोग करना ही चाहिए। लौंग हनुमान जी महाराज को बहुत ही ज्यादा प्रिय होती है। अब आप लोग ये बात जरूर सोचेंगे कि आखिर लौंग हनुमान जी महाराज को इतनी प्रिय क्यों है। तो आपकी जानकारी के लिए दोस्तों, लौंग का जो आकार होता है वो हनुमान जी के गधे की तरह होता है, इसीलिए हनुमान जी महाराज को लौंग बहुत ही ज्यादा प्रिय है। ज्योतिष शास्त्र में, तंत्र शास्त्र में लौंग के उपाय को सबसे अव्वल उपाय बताया गया है। कहा जाता है कि लौंग का उपाय अगर मंगलवार के दिन सही मार्ग पर सही किया अनुसार किया जाए तो यह उपाय खाली जा ही नहीं सकता है।
शायद ये बात आप लोगों को पता ना हो तो जितना भी तांत्रिक होते हैं वो जो भी टोना टोटका करते हैं उसमें लौंग का प्रयोग अवश्य ही करते हैं। जैसे हम आपके वीडियो की शुरुआत नहीं बता चुके हैं, लौंग का प्रयोग अगर किसी पूजा में किया जाए तो वो पूजा सिद्ध हो जाती है। और दोस्तों, अगर आज के इस छोटे से वीडियो को आप देखते हैं और समझ करके लौंग के उन उपायों को कर लेते हैं जिसके बारे में हमारे वेद पुराण में लिखा हुआ है, जो प्राचीन काल के समय के महा उपाय है, यकीन मानिए जीवन की समस्त प्रकार के दुख, समस्याएं, दिक्कतों से आपको हाथों हाथ मुक्ति मिल जाएगी। हनुमान जी का वो आशीर्वाद और वरदान आपको मिलेगा जिसके बाद आपकी मान लीजिए नौकरी नहीं लग रही थी, आपकी नौकरी लग जाएगी। आपका बंद पड़ा व्यापार चल पड़ेगा। जिस बीमारी ने आपको बहुत ज्यादा परेशान कर दिया उस बीमारी से आपको मुक्ति मिल जाएगी। आपके जीवन में धन आने के सारे रास्ते खुल जाएंगे। आपके जीवन में जो धन आएगा वो रुकेगा भी, टिकेगा भी, उसमें वृद्धि भी होगी। आपका मंगल ग्रह है, आपका इतना साथ देगा कि आप जिस कार्य को भी शुरू करेंगे उस कार्य में सफल होंगे। इसीलिए दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि हनुमान जी की कृपा और आशीर्वाद आपके और आपके परिवार पर सदैव बना रहे हैं, हनुमान जी के आशीर्वाद से आप अपने जीवन में बहुत ही उन्नति करें, बहुत ही आगे जाएं। हनुमान जी का वो आशीर्वाद आपको मिले कि आपके जीवन में फिर आपको कभी भी दुख दर्द तकलीफों का सामना न करना पड़े। तो पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ पहले तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में तुरंत का तुरंत लिख दीजिए हनुमान जी महाराज की जय। दोस्तों, लौंग का उपाय अगर सही मुहूर्त पर हम लोग करते हैं तो अवश्य ही इसका लाभ मिलता है, लेकिन उपाय करने से पहले एक बात का ध्यान रखिएगा। लौंग के उपाय का लाभ आपको तभी मिलेगा जब आप इस उपाय को सही मुहूर्त पर करेंगे। इस बात का ध्यान रखिएगा दोस्तों, जितने भी हम आपको उपाय बताने जा रहे हैं, इन उपायों को करने की एक विधि है और एक मुहूर्त है, इसलिए हर उपाय को कहीं पर लिख लीजिए। इसको किस मुहूर्त पर करना इस बात का विशेष करके ध्यान रखिएगा। और अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दीजिए। सबसे पहला उपाय जो हम आपको बताना रहे वो है धन प्राप्ति का महा उपाय। यह उपाय आपको पांच मंगलवार करना है। पांच मंगलवार का मतलब पांच सप्ताह आप तामसिक भोजन नहीं कर सकते हैं। तामसिक भोजन का मतलब होता है शराब, मदिरा, गुटखा, पान मसाला, मछली, अंडा, ये सब आपको छोड़ना पड़ेगा। मान लीजिए आपके जीवन में धन आना बंद हो गया हो, धन आने के सारे रास्ते बंद हो गए, आपके जीवन में फिजूल खर्ची बढ़ गई है और अगर आप चाहते हैं कि आपके जीवन के समस्त प्रकार के आर्थिक कष्टों से आपको मुक्ति मिल जाए और आपके जीवन में हनुमान जी के आशीर्वाद से धन की वर्षा हो, तो बस ये उपाय पांच मंगलवार कर लीजिए। पांच मंगलवार का मतलब यह है दोस्तों कि आपको ये पांच मंगलवार क्रिया अनुसार उपाय करना होगा। सबसे पहले मंगलवार को सूर्यास्त के बाद आपको नहाना है, धोना है, लाल कपड़े पहनने हैं, क्योंकि हनुमान जी महाराज को लाल रंग बहुत ही प्रिय होता है। अब आपको कुछ चीजें चाहिए होगी, जैसे आपको चमेली के तेल का दीपक चाहिए, आपको एक सीसी चाहिए, चाहे प्लास्टिक की सीसी ले लीजिए, चाहे कांच के शीशे ले लीजिए। एक लाल कपड़ा लेना है, शीशे में आपको आधा भरना होगा। नमक। अब आपको हनुमान जी की प्रतिमा के सामने सूर्यास्त के बाद अपने घर पर बैठना है। सबसे पहले चमेली के तेल का दीपक जलाए, लाल कपड़ा भी चाहिए। लाल कपड़े पर आपने जो लिए जिसमें आधा नमक भरा है उसको रखिए। अपने हाथ में दो लौंग लीजिए, हनुमान जी का बीज मंत्र बोलिए। बीज मंत्र इस प्रकार से ओम हनुमते नमः। हम फिर से रिपीट कर रहे हैं दोस्तों, ओम हनुमते नमः। इस बीज मंत्र का जाप कम से कम एक हजार आठ बार करना है, क्योंकि भगवान भोलेनाथ हो गए, भगवान हनुमान जी महाराज हो गए। इनकी पूजा में जब भी एक हजार आठ, एक सौ आठ, एक हजार एक सौ आठ इस तरीके के अंक का प्रयोग किया जाए तो उस पूजा का लाभ आपको तुरंत का तुरंत मिल जाता है। अब आपने बीज मंत्र का जाप कर लिया, इस दो लौंग को इस सीसी में रख दीजिए। अब आपको इस लाल कपड़े से इस शीशी को रख करके पोटली बनानी है। पोटली बनाते वक्त धागे का इस्तेमाल किया जाएगा। इसी पोटली को अपनी तिजोरी में, अलमारी में, जहां भी आप पैसा का लेन देन करते हैं, पैसा, सोना, जेवरात रखते हैं, वहां पर रख दीजिए। एक मंगलवार को अपने यह उपाय कर लिया। दूसरे मंगलवार को इस पोटली को निकालिए, सीसी को खोलिए, दो लौंग हाथ में रखिए, हनुमान जी का बीज मंत्र बोलिए और दो लौंग रख दीजिए। पांच मंगलवार यह उपाय कर लीजिए। इतना उपाय अगर आपने कर लिया तो लौंग आपके जीवन के समस्त प्रकार के आर्थिक कष्टों को, आर्थिक तंगी को खत्म कर देगी और आपके जीवन में धन आना शुरू हो जाएगा। धन आने के सारे रास्ते खुल जाएंगे। साक्षात आपको हनुमान जी का वो आशीर्वाद मिलेगा, जिसके बाद आपके जीवन में आपको धन संबंधित परेशानी हो ही नहीं सकती है। तो दोस्तों, इस बात पर कमेंट सेक्शन में तुरंत दीजिए बजरंग बली की जय। दूसरा उपाय जो हम आपको बताने जा रहे हैं दोस्तों, वो है घर की बरकत का महा उपाय। दोस्तों, शायद ये बात आपको ना पता हो, आज का समाज एक ऐसा समाज है जो आपको कभी भी हंसता खेलता कूदता नहीं देख सकता है।
अगर आपके घर की बरकत होती है, उन्नति होती है, तो लोग नजर लगा देते हैं और ज्योतिष शास्त्र में एक शब्द लिखा हुआ है कि नजर तो इतनी खतरनाक होती है कि वो हरे पेड़ को भी सुखा देती है। और अगर आपके घर की बरकत हो रही थी, उन्नति हो रही थी, घर की बरकत रुक गई है, उन्नति रुक गई है, आपके घर पर रोज लड़ाई झगड़ा गृह कलेश हो रहा है, तीन मंगलवार आपको यह उपाय करना होगा जो आपको हम बता रहे हैं। और यह उपाय करने के बाद आपके घर की बरकत भी होगी, उन्नति होगी और हनुमान जी का आशीर्वाद आपके घर को मिल जाएगा कि आपको तीन मंगलवार मतलब सूर्यास्त के बाद नहाना है, धोना नहाने धोने के बाद लाल कपड़ा पहन लीजिएगा। आपको घर के मुख्य दरवाजे से लेकर के घर के हर कोने में एक सरसों के तेल का दीपक जलाना है और एक एक लौंग डालना है। एक एक लौंग डालने से पहले ओम हनुमतेह नमः या जय बजरंगबली जरूर बोल दीजिएगा। तीन मंगलवार यह उपाय कर लीजिए, आपके घर पर जो भी नकारात्मक शक्तियां थीं उनका नाश हो जाएगा और आपके घर पर सकारात्मक ऊर्जा का वास हो जाएगा। तीसरा उपाय बताने से पहले आपसे निवेदन था कि वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। तीसरा उपाय है दोस्तों, बंद पड़े व्यापार को चलाने का महा उपाय। अगर आपका व्यापार पहले चल रहा था, अब आपका व्यापार ठप पड़ गया, आप इस चीज को लेकर के बड़ा परेशान हैं, आप चाहते हैं कि आपके व्यापार चल जाए, तो एक महा उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं। देखिए, यह उपाय आपको मंगलवार की सुबह करना होगा। बहुत ध्यान से सुनेगा दोस्तों, सुबह का मतलब सूर्यास्त से पहले आप कभी भी यह उपाय कर लीजिए और किसी भी मंगलवार के दिन कर लीजिए। एक ही मंगलवार का ये उपाय है। आपको कुछ चीजें चाहिए होगी। एक लाल कपड़ा चाहिए आपको, ग्यारह लौंग चाहिए और पांच गोमती चक्र चाहिए। किसी भी पूजा घर पर ये आसानी से मिल जाता है। अब आपको ये सारी चीजें लेकर के हनुमान जी के मंदिर जाना है। सबसे पहले हनुमान जी के सामने आपको एक चमेली के तेल का दीपक जलाना है। इस लाल कपड़े बिछाइए, उस पर ग्यारह लौंग रखिए, पांच गोमती चक्र रखिए, इस कपड़े की पोटली बना लीजिए। इस पोटली को हनुमान जी के दाएं चरण से छुआने से पहले वो ओम हनुमते नमः का एक सौ आठ बार जाप कर लीजिएगा। इस पोटली को हनुमान जी के दाएं चरण से छुआइए और अपने व्यापार स्थान पर ले जाए जहां से आप पैसे का लेन देन करते हैं। उस पैसे के लेन देन वाले दान पेटी में या जो भी जगह पर आप पैसा रखते हैं उस जगह पर इस पोटली को रख दीजिए। आपके व्यापार को जिसकी भी नजर लगी होगी, आपके व्यापार पर जो भी दोषी होगा, जो भी दिक्कत होगी वो खत्म हो जाएगा और आपका व्यापार बहुत तेजी से चल जाएगा और आपके व्यापार में चारों दिशाओं से धन आना शुरू हो जाएगा। दोस्तों, एक बात का ध्यान रखिएगा, जिस व्यक्ति का मंगल ग्रह है उसके साथ होता है, मान के चलिए वो गलत निर्णय भी लेगा, उस गलत निर्णय से भी उसको फायदा पहुंचेगा। और जिस व्यक्ति का मंगल ग्रह उसका साथ नहीं होता है।
वो कितनी ही मेहनत कर ले, कितना ही परिश्रम कर ले, कभी भी उसको सफलता नहीं मिल सकती है। जिसका मंगल ग्रह उसके साथ होता है, उस व्यक्ति का भाग्य भी उसका साथ देता है। और अगर आप चाहते हैं कि आपका मंगल ग्रह आपका साथ दे, तीन मंगलवार यह उपाय कीजिए जो आपको हम आपको बताने जा रहे हैं, और आपका मंगल ग्रह आपका साथ देना चालू कर देगा। तीन मंगलवार का मतलब तीन सप्ताह आप तामसिक भोजन नहीं कर सकते हैं। आपको पहले मंगलवार को सूर्यास्त से पहले नहाना है, धोना है, लाल कपड़े पहने हैं। आपको हाथ में एक लोटा लेना है, लोटा कौन सा तांबे का लोटा होना चाहिए, उसमें पूरा गंगा जल भर दीजिए। आपको दो लौंग अपने हाथ में लेनी है। किसी भी घर के पास वाले पीपल के पेड़ के पास चले जाएं। पीपल के पेड़ के पास जाने के बाद सबसे पहले एक लोटा जल चढ़ाइए और दो लौंग को पूर्व दिशा में बहा दीजिए। तीन मंगलवार यह उपाय कर लीजिए। तीन मंगलवार के बाद मान के चलिए आपका मंगल ग्रह आपका साथ देना शुरू कर देगा। तो छोटे बच्चे को रात में सोते समय डर लगता हो तो मंगलवार को उसके सिरहाने फिटकरी का एक टुकड़ा रख दें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव लिखना ना भूले। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हर हर महादेव।